रेलिवेंट टॉपिक है। हाल ही में भारत ने लगभग एक मिलियन यूएस डॉलर कंट्रीब्यूट किया है। भाई किसमें? एक फंड में, एक ऐसा फंड जिसको तीन देशों ने मिलकर बनाया, और वो तीन देश हैं आईबीएसए। आईबीएसए की फुल फॉर्म है India, Brazil and South Africa. तो इन तीनों ने जो फंड बनाया था उसमें भारत ने वन मिलियन डॉलर का कंट्रीब्यूशन किया। इस वजह से ये फंड लगातार न्यूज़ में आ गया। अब ये न्यूज़ जो है सिंपल सी है, एग्जाम के लिए इतना रेलिवेंट भी नहीं है, लेकिन IBSA FUND हमारे लिए रेलिवेंट है। तो दोस्तों इस फंड को बनाया गया था 2004 में और 2006 से यहाँ पर ये फंड पूरी तरह से वर्क करना शुरू कर दिया। आईबीएसए की जो कंट्रीज है वो है India, Brazil and South Africa. ये सब मिलकर जो अमाउंट है वो यहाँ पर कोलैबोरेट करती हैं, कुछ अमाउंट यहाँ पर अपने फंड में देती हैं ताकि इन तीनों देशों के अंदर में या जो सदर्न लेड कंट्रीज़ हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर कुछ प्रोजेक्ट्स के सपोर्ट दिए जा सकें। उसके लिए यहाँ पर ये जो IBSA FUND है देखने को मिलता है। तो IBSA FUND क्या करता है, कई सारे प्रोजेक्ट्स को सपोर्ट करता है। हमारे ग्लोबल साउथ में जो कंट्रीज़ प्रेजेंट हैं, है ना, उनको आगे उनके डेवलपमेंट के लिए, डेवलपमेंट गोल्स को पूरा करने के लिए दोस्तों उनको सपोर्ट करता है। बाकी इसी ग्रुप के कई सारे ऑब्जेक्टिव भी हैं, जैसे फूड सिक्योरिटी को प्रमोट करना, एचआईवी और एड्स जैसी प्रॉब्लम को यहाँ पर ठीक करना, पीने का साफ पानी प्रोवाइड करवाना, जो भी हमारी यहाँ पर डेवलपमेंट गोल्स हैं उसको अचीवमेंट करने में यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रोल निभाना, ये इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं हमारे आईबीएसए के। IBSA FUND जो बनाया गया है दोस्तों, इसमें लगभग, अ, 50.6 मिलियन डॉलर्स के आसपास आप देख पाओगे इकट्ठा हुआ हुआ है इसमें। और इतने पैसे से अलग-अलग 37 देश जो कि हमारे साउथ वाले रीजन में हैं, उन देशों के अंदर अलग-अलग 45 प्रोजेक्ट में ये पैसा लगाया गया, उनको सपोर्ट किया गया है। और यहीं पर ध्यान रखना एक और इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो आईबीएसए है ये क्या है, मैं आपको बता ही चुका हूँ। इंडिया, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, ये तीन बड़ी-बड़ी डेमोक्रेसीज हैं, बड़ी इकॉनमीज हैं। इनका एक ग्रुप है जो कि साथ मिलकर जो दुनिया भर का जो साउथ वाला पोर्शन है उनके चैलेंजेस को दूर करने का काम करते हैं। ठीक है, ये जो ग्रुप है ये कब बना था? ये ग्रुप दोस्तों बेसिकली आईबीएसए डायलॉग फोरम जब एक मंच पूरा रखा गया था, लगभग 2003 की बात है, ब्राजीलिया के अंदर एक मीटिंग चल रही थी, तो उस दौरान दोस्तों यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो मामला है वो सामने आया था। और अभी तक पांच बड़े-बड़े आईबीएसए के जो समिट है, सम्मेलन है, वो हो चुके हैं। जो पांचवा सम्मेलन हुआ था वो 18 अक्टूबर 2011 में हुआ था। इंडिया जो है 2021 में इसका चेयर संभाल चुका है, इंडिया इसका चेयरमैन रहा था। बाकी आज के समय पर 2023 में ब्राज़ील यहाँ पर इसकी चेयरमैनशिप संभाल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर ये हो गया हमारा आईबीएसए के बारे में। हर एक डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है।